आज हम लोग बनाएंगे गाजर का हलवा वो भी बिल्कुर ट्रेडिसनल तरीके से तो चलिए रेस्पी शुरू करते हैं सबसे पहले गाजर को लेंगे और उसका छिलका निकाल लेंगे छिलका निकालने के बाद उसको वाश कर लेंगे उसके बाद उसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे ग्रेट करने के बाद कडाही को घरम करेंगे उसमें 4-5 चमच खी डालेंगे और ग्रेट किया हुआ गाजर डालके अच्छे से भुनेंगे गाजर जितना अच्छा भुनेगा हलवे का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा अब हम इसमें दूट डालेंगे बिल्कुल मलाई के साथ मलाई जादे हो तो और भी अच्छा है आप मावा का भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसे तीन चाहे मिनित तक ढख के पकाएंगे फिर उसके बाद उसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम उसमें ड्राइफरूट डालेंगे आप अपनी पसंद से जो भी ड्राइफरूट डालना चाहते हैं आप इसमें डाल सकते हैं उसके बाद उसमें चीनी डालेंगे इस वात के अनुसार उसे अच्छे से भूनेंगे हलवे की क्वांटिटी थोड़ी कम होने के बाद मतलब थोड़ा सूख जाने के बाद उसमें इलाइची पाउडर डालेंगे स्वात के लिए और उसके बाद गैस्ट को आफ करके हलवे को सर्फ करेंगे रिस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीस लाइक जरूर करें